इस्राइल पर इरान और हिजगुला की तरफ से अभी तक के सबसे बड़े हमले का खत्रा बढ़ता ही जा रहा है दरसल अमेरिकी अखबार दन्यू यॉयॉक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि इरान इस्राइल पर 15 अगस्त दो हजार चौबिस तक जवाबी हमला कर सकता है लेकिन इस सब के बीच इस्राइल के उत्री बॉर्डर पर हिजगुला ने एक कोहराम मचा रखा है और अब ऐसा लग रहा है कि इसराइल के उपर इरान और हिजबुला की तरफ से डबल अटेक होने जा रहा है दरसल इसराइली सेना को इस बात की पुखता जानकारी मिल चुकी है कि हिजबुला की राडवान फोर्स उत्री इसराइल पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है IDF का कहना है कि राडवान फोर्स के पास उत्तर में खुसकर सेटिलमेंट्स में अपना ज़ंडा लहराने और उस इलाके को आग के हवाले करने की ताकत है और ऐसे में हिजबुला को किसी भी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए लेकिन इसराइल पर कोई बड़ा हमला करने से पहले हिजबुला हर सेकेंड में उत्री इसराइल को अपने हमलों से दहला रहा है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने हर एक मिनट में उत्री इसराइल पर छे बड़े हमले किये हैं जिस से इसराइल दहला हुआ है हिजबुला का कहना है कि ग्यातौन में बने नए 146 वी डिवीजन के हेड़क्वाटर को ग्रेड रॉकेट के इस साल वो से उड़ा दिया गया हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने 12 अगस्त 2024 की सुभा इस हमले के बाद मेतुला सेटलमेंट में कई राउंड रॉकेट और गोला बारूद दागा है और इस हमले के कुछ घंटों बाद सुमाका मिलिटरी साइट पर गोला बारूद से हमला किया गया और शाम होते होते करीब 7 बज कर 15 मिनट पर हिजबुला ने हनीता मिलिटरी साइट के करीब इसराइली सैनिकों के ऊपर बड़ा हमला कर दिया हिजबुला के मुताबिक इस दौरान अलालम मिलिटरी साइट पर भी हमला किया गया है और अलमलीक्या साइट पर तो सीधे रॉकेट हमला किया गया जिस से IDF को भारी नुकसान हुआ है मैं हिजबुला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना के चीफ अव स्टाफ लेफटिन जनरल हैर्जी हलेवी ने IDF की एक बड़ी बैठक की है जिसमें उन्होंने कई मोर्चों से युद्ध की योजना को मन्जूरी दे दी है हलेवी का कहना है कि हम उच्चिस्तर पर युद्ध के लिए तयार हैं बड़ी बात ये है कि इस मीटिंग में IDF के डिप्टी चीफ, इंटेलिजन्स हेड, ऑपरेशन के डिरेक्टर्स, उत्री कमांड के मुखिया और एर फोर्स के हेड ने हिस्सा लिया था आपको बता दे कि इस मीटिंग के पीछे एक बड़ा कारण है, वो ये कि 12 अगस 2024 को अमेरिकी फॉक्स न्यूज ने अपनी एक खबर में कहा कि इसराइल पर अगले 24 घंटों में इरान और हिजबुला की तरफ से हमला हो सकता है, जिसके मद्दे नजर IDF ने ये मीटिंग ब और में हैं, तेहरान और बेरूट से खत्रा हकीकत में कभी भी बदल सकता है, और सभी को इसके बारे में तैयार रहने के लिए बताना जरूरी है, और सतर्पता का मतलब ये नहीं कि हम खौफ और देहशत में हैं वहीं इस सब के बीच इरान के उपर इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है, ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने संयुक्त रूप से एक बयान जारी करके इरान को चेताबनी दी है, कि वो इसराइल पर हमलान ना करे, जिससे पूरा इलाका एक बड़े युद की च पेट में आ सकता है, तीनों देशों ने अपने बयान में कहा कि हम गंभीरता से इस शेत्र में बढ़े हुए तनाव को लेकर चिंतित हैं, और तनाव कम करने और इलाके में इस थिरता को लेकर अपनी प्रतिबद्धता पर एक जुठ हैं, इस परिपेक्ष में और विशेश के मौके और इसराइली बंदगों की रिहाई की बाच्चीत लडखाडा ना जाए। इस साफ कह दिया है कि इरान के पास उप्युक्त जवाब देने और रोकने का अधिकार है। आपको बता दे कि इरान से बढ़ते खत्रों को देखते हुए इसराइल काफी चोकन ना हो चुका है। और इरानी अटैक को लेकर अमेरिकी अधिकारियों ने भी कहा है कि इरान की तरफ से इस हफते हमला हो सकता है। इसको लेकर अमेरिकी राश्रपती भवन के प्रवक्ता जान किर्वी का कहना है कि हमारी चिंता साज़्ा है और हम अपने इसराइली समकक्ष को बताना चाहते हैं कि ये इस हफते हो सकता है। आपको बता दे कि जॉन किर्बी ने साफ कह दिया है कि अमेरिकी एरानी हमले के लिए पूरी तरहा से तयार है। किर्बी के मताबिक हालिया दिनों में अमेरिका ने मिडली इस्ट में अपनी मौजूदगी को और ज्यादा बढ़ाया है। और ये मौजूदगी 13 से 14 अपरेल 2014 को हुई इसराइल पर हमले से 20 ज्यादा है। अमेरिका का कहना है कि हम इसराइल के ऊपर दोबारा अपरेल जैसा हमला देखना नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर ये होता है तो अमेरिका इसराइल की रक्षा करेगा। ये मेकिन अपरेल कि तो इसराइल क उस Yani возь समारो खुच के हैं। इसे पेम क्षूच की ओंटे इसराइल More कि इसाइल ड्मेर्स जैश जैसे ĐRशा को घराइल didु Yuk जब अबना अजिए भनाफ अटिश का Forda Kare लुघ नबनाती जहारी उंपनातर की Summit लुव गिर मैं। क्यातीजा है पाइको बाइको बाइको अगर शफुटरा अपुटरा प्साल